बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ front Open Abaya की कटिंग और उसकी स्टिचिंग। ये Abaya मैंने अपनी बेटी के लिए बनाया है क्योंकि अब ऑफलाइन कॉलेजेस स्टार्ट हो गए हैं और मेरी बेटी को ऐसा Abaya चाहिए था जो कि कंफर्टेबल भी रहे, हल्का भी रहे और ये क्लास में देर तक पहन के बैठ सके। तो इस Abaya की वीडियो को आप बगैर स्किप किए हुए देखिएगा तो आपकी समझ में आ जाएगा। वैसे तो मैंने बहुत सारे Abaya की वीडियो अपलोड की अपने चैनल पे और भी मैं अलग अलग डिज़ाइन में Abaya की कटिंग और स्टिचिंग इंशाल्लाह सिखाऊंगी और इसी के साथ में Hijab inner cap की वीडियो भी आपको अलग अलग तरह की देखने के लिए मिलेगी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकन की बटन को भी क्लिक करिए ताकि मेरा हर नया आने वाला वीडियो आप तक पहुँच सके। वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा, अगर कुछ समझ में नहीं आए तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Front Open Abaya बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो टाइप के कपड़े लिए हैं। ये मैंने प्रिंट वाला जॉर्जेट लिया है जो कि साढ़े तीन मीटर है और आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा मोटा नहीं है। और इसी के साथ में मैंने प्लेन भी जॉर्जेट का कपड़ा लिया है जो अक्सर हम दुपट्टे में यूज़ करते हैं हमारे बुरके के। देखिए, देख सकते हैं आप, ये पतला वाला है। तो इसकी हम जो है वो पाइपिंग की तरह इसमें लगाएंगे पट्टी और स्लीव्स को भी हम इसी से लंबी करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम पेपर पर इसकी कटिंग सीख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने देखिए दो पेपर लिया है। आपको कपड़े को जो है वो लंबाई में रखना है इस तरह से, क्योंकि बहुत लंबा पेपर मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने दो पेपर लिया है आगे और पीछे का। तो आपको लंबाई में इस तरह से पहले रखना है, इसे डबल करना है। डबल करने के बाद में हम उसे इस तरह से फोल्ड कर देंगे, यानी हम फोर लेयर्स में कपड़े को रखेंगे लंबाई में, बिल्कुल उसी तरह से जैसे हम कमीज़ वगैरह की कटिंग करते हैं। तो मैंने देखिए इस तरह से इसे फोल्ड कर दिया है। अब हमें इसके अंदर मेजरमेंट हमारा जो भी रहेगा Abaya का उस हिसाब से हमें इसमें मार्क करना है। तो आप फोर लेयर देख सकते हैं, बिल्कुल कपड़ा भी हमें इसी तरह से ही रखना है। आप इस पर कटिंग अच्छी तरह से पहले सीख लीजिए, उसके बाद में आप कपड़े पे कटिंग करिएगा। तो पहले हम कपड़े को सीधा कर लेंगे, सीधी लाइन लगा के उसके बाद में हम शोल्डर मार्क करेंगे। तो यहाँ पे मैंने शोल्डर आठ इंच लिया है क्योंकि मैंने अपनी बेटी के हिसाब से बनाया है। तो जितना हम शोल्डर लेंगे लंबाई में भी हमें उतना ही लेना है, बिल्कुल इस तरह से। और वापस से हम नीचे उतना ही ले लेंगे, यानी हमें एक बॉक्स बनाना है आठ इंच का। उसके बाद में हम शोल्डर से लेके हमारी कमर का निशान लगा लेंगे, जितनी भी आपकी कमर है। यहाँ पे देखिए हम कमर का निशान लगाएंगे। उसके बाद में हम यहाँ पे चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो मैं यहाँ पे चेस्ट टेन इंच रखने वाली हूँ और कमर हम उसे सिर्फ हाफ इंच ही कम रखेंगे क्योंकि हमें इसमें बिल्कुल भी शेप नहीं देना है बॉडी का। और एक एक इंच हम Silai के लिए एक्स्ट्रा ले लेंगे और नीचे जितना भी कपड़े का घेरा रहेगा उस हिसाब से आप चाहें तो सीधा भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्रॉस में देखिए यहाँ पे निशान लगा दिए हैं और आर्म होल का निशान हम राउंड कर देंगे यहाँ से। शोल्डर को हमें यहाँ पे हाफ इंच तक क्रॉस करना है, बिल्कुल इस तरह से।
तो ये हमारी देखिए मार्किंग हो गई है और नेक इसके अंदर बिल्कुल नहीं हमें कट करना है। हम बाद में जब हमें हमारी कटिंग हो जाएगी उसके बाद में हम करेंगे। और एक एक इंच देखिए मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा ले लिया था Silai के लिए। कपड़े पे भी हमें इसी तरह कटिंग करना है और जो घेरा रहेगा नीचे का हम यहाँ पे एक इंच ऊपर करके इस तरह से क्रॉस निशान लगा देंगे और उसके बाद में हमें इसकी कटिंग कर लेना है। तो पहले हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। शोल्डर को पहले कट करेंगे, आर्म होल हम इस तरह कट कर देंगे। बिल्कुल जैसे हम कमीज़ कटिंग करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से हमें कटिंग करना है। लेकिन हम इसके अंदर आर्म होल की जो गोलाई होती है आगे की तरफ की, वो हम इसमें नहीं देंगे क्योंकि ये लूज़ ही अच्छा लगता है। तो इस तरह देखिए हमने इसकी कटिंग कर दी है। अब हम इसके अंदर से जो बैक वाला हिस्सा है वो निकाल देंगे और फ्रंट में हमें इसमें आगे की तरफ कट करना है। तो इसमें इस, आपको यहाँ पे ध्यान से देखना होगा, जो हमने तीन इंच पे निशान लगाया है नेक के लिए, यहाँ पे हमें रखना है। और इसकी लंबाई देखिए इस तरह से करते हैं, क्रॉस करेंगे हम कपड़े को आगे की तरफ से और यहाँ से हम इसकी लेंथ लेंगे नेक की। तो यहाँ से यहाँ तक मैंने नौ इंच लिया है। नौ इंच के बाद में सीधा बिल्कुल हम कट करके अलग कर देंगे कपड़े को। तो इसकी कटिंग भी देखिए बिल्कुल इसी तरह से आपको करनी है। क्रॉस रखने के बाद में आपको लेंथ लेना है नेक की, उसके बाद में सेंटर से हम इसे अलग कर देंगे। तो ये हमारा फ्रंट ओपन कटिंग हो गई है सामने से। तो देखिए इस तरह से हमारे कपड़े की भी कटिंग होगी। पीछे वाला हिस्सा हम यहाँ रख देंगे, इसके ऊपर हम आगे के हिस्से को रख देते हैं। इसके बाद हमें स्लीव्स की कटिंग करनी होगी। तो स्लीव्स के लिए भी हमें इसी तरह से फोर लेयर्स में कपड़े को रखना होगा। देखिए पहले हमने डबल किया, फिर इसे दोबारा से फोल्ड किया। तो फोर लेयर्स में रखने के बाद में हम इसकी कटिंग करेंगे। तो पहले हमें इसकी लंबाई ले लेनी है। तो मैं यहाँ पे ज़्यादा लंबी स्लीव्स बनाऊँगी, यानी मैंने यहाँ पे ट्वेंटी सेवन इंच पूरा करना है इसकी जो लेंथ होगी। तो इस कपड़े में हम थोड़ा कम लेंगे क्योंकि हमें आगे की जो लेंथ है वो हम, हमने जो प्लेन वाला कपड़ा अपना लिया था उससे हम इसकी लंबाई बढ़ाएंगे। तो आर्म होल के लिए आप इस तरह से भी निशान लगा सकते हैं कपड़े को रख के। तो इस तरह हम यहाँ पे गोलाई दे देंगे और जितना हम आर्म होल में रखेंगे, जो भी हमारी यहाँ से यहाँ तक चौड़ाई रहेगी, सामने की तरफ भी हम उतना ही रखेंगे क्योंकि हमें इस स्लीव्स में बिल्कुल भी शेप नहीं देना है। तो यहाँ पे मैंने दस इंच रखा है, तो मैंने सामने की तरफ भी दस इंच ही रखा है। इसे हम बिल्कुल सीधा कर देंगे। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। इस Abaya को जब हम बनाते हैं तो इसकी स्लीव्स में हमें शेप नहीं देना होता है। ये स्लीव्स देखिए हमने कट कर ली है। अब हमें हमारी स्लीव्स को लंबा करना है। तो लंबा करने के लिए हम आगे की तरफ कपड़े को जॉइंट करेंगे। तो पहले मैं आपको रख के दिखा देती हूँ। इस तरह से देखिए हमारी स्लीव्स लगेगी Abaya में। और हमने देखिए यहाँ पे एक्स्ट्रा पेपर लिया है। ये हम दो पट्टी कट करेंगे जो हम आगे की तरफ लगाने वाले हैं, यानी हम हमारे Abaya में जो प्लेन कपड़ा लेंगे उसकी पट्टी हम इस तरह से कट करके रख देंगे, जो हम सामने की तरफ लगाएंगे, यानी दोनों तरफ हमें लगाना होगा। हमें पट्टी को जोड़ के लंबी पहले बनाना होता है, उसके बाद में हम एक साथ में इसे लगा देंगे। तो ये देखिए मैंने दो पट्टियाँ इस तरह से कर ली हैं। बिल्कुल इसी तरह से हमें कपड़े की भी पट्टी इस तरह फोल्ड करना है।
उसके बाद में हमें और कपड़ा ले लेना है प्लेन वाला, जिससे हम हमारी जो स्लीव्स है उसकी लेंथ को बढ़ाएंगे। तो हम इस तरह से इसे पहले डबल करेंगे, फिर फोर फोल्ड करेंगे और फिर जितनी भी हमारी लेंथ आगे बढ़ानी होगी हम आगे की तरफ रख के उसे सीधा कट कर लेंगे। अगर आपको अलग कपड़ा लगा के लेंथ को नहीं बढ़ानी है तो आप पतली पाइपिंग भी कट कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो उस तरह से आप कट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये कट किया है, बिल्कुल हम अपने Abaya में भी इसी तरह से कटिंग करेंगे। तो पेपर की कटिंग हमारी यहाँ पे देखिए कंप्लीट हो चुकी है। तो आपने अगर अच्छी तरह सीख लिया उसके बाद में आप कपड़े की कटिंग करिए। तो यहाँ पे भी मैंने देखिए कपड़े को बिल्कुल उसी तरह से फोल्ड करके रखा है, फोर लेंस में लंबाई में मैंने कपड़े को रखा है। हमारी लेंथ यहाँ पे हम लेंगे 58 इंच, क्योंकि जो टोटल लंबाई है हमारे Abaya की 57 इंच है। मेरी बेटी की हाइट माशाल्लाह ज़्यादा है तो मैं यहाँ पे थोड़ा लंबा ही बना रही हूँ। तो 58 इंच के करीब हम यहाँ पे ले लेंगे। एक इंच हमने एक्स्ट्रा नीचे फोल्डिंग के लिए रखा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे फोर लेंस में मैंने कपड़े को रखा है। बहुत ही आसान इसकी कटिंग है और सिलना भी बहुत ज़्यादा आसान है, बहुत जल्दी ये Abaya बन के तैयार हो जाता है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे शोल्डर की मार्किंग करनी होगी। तो हम यहाँ पे शोल्डर एट इंच पे निशान लगा देंगे। बिल्कुल हम इतना ही लंबाई में भी रखेंगे एट इंच। उसके बाद में हमें यहाँ पे चेस्ट वाली जो लाइन है यहाँ पर भी हमने एट इंच पे पहले निशान लगाया है। एक बॉक्स की तरह हम इसे बना देंगे। ये बहुत आसान हो जाता है इस तरह से कटिंग करना। और उसके बाद में हम चेस्ट का यहाँ पे निशान लगाएंगे। टेन इंच पे यहाँ पे मैंने निशान लगाया है और एक इंच मैंने एक्स्ट्रा रखा है Silai के लिए। इसके बाद में शोल्डर से लेके हम यहाँ पे हमारी कमर तक का निशान लगाएंगे। सिक्सटीन इंच मैंने लिया है लंबाई में। और उसके बाद चौड़ाई में जितना हमने चेस्ट का लिया था दस इंच, तो यहाँ पे मैंने साढ़े नौ इंच लिया, यानी हाफ इंच ही हम अंदर की तरफ रखेंगे और एक इंच मैंने Silai के लिए रखा है। इस लाइन को हम यहाँ पे मिला देंगे और हमारी कमर से लेके हम नीचे बॉटम तक क्रॉस करके निशान लगाएंगे। अगर आपको घेरा नहीं चाहिए तो आप सीधा भी रख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम क्रॉस पे निशान लगा देंगे, बिल्कुल नीचे तक हमें निशान लगाना है। उसके बाद में जो नीचे वाला हिस्सा है इसे सबसे पहले हम सीधा करेंगे, यानी जितनी भी हमारी लंबाई है उतना कपड़ा हम निकाल के अलग कर लेंगे। इसे सबसे पहले हम सीधा करके एक्स्ट्रा कपड़ा नीचे से निकाल देंगे। उसके बाद हम यहाँ से आर्म होल का निशान लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए हल्का सा हम राउंड शेप देंगे। उसके बाद हम नेक का निशान लगाएंगे, यानी हमारी जितनी भी विध होगी हम यहाँ पे तीन इंच ले रहे हैं, नॉर्मल जितनी हम हमारी कमीज़ में लेते हैं। तीन इंच पे निशान लगाया मैंने। उसके बाद में हम हाफ इंच डाउन करेंगे शोल्डर, यहाँ से इस तरह से हम यहाँ पे क्रॉस निशान लगा देंगे। अब हमारी मार्किंग जो है हो चुकी है, नेक हमें नहीं कट करना है अभी, पहले हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। Abaya को हम इस तरह से पहले कट कर लेंगे।
Abaya के नीचे लास्ट में बॉटम में हम थोड़ा सा राउंड शेप दे देंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारे Abaya की कटिंग हो चुकी है फोर लेयर्स इसके अंदर। तो हम जो अंदर वाला पार्ट है, हमारा बैक वाला हिस्सा, वो हम निकाल देते हैं। अब हम फ्रंट नेक की कटिंग करेंगे। तो उसके लिए हम यहाँ पे पहले तीन इंच पे निशान लगा लेंगे। इसके बाद में जितना हमने निशान लगाया है उतना ही हमें इस तरह से फोल्ड करना है, यानी हम यहाँ से क्रॉस करेंगे। और क्रॉस करने के बाद में आपको जितनी लंबाई रखनी है आप रख सकते हैं। यहाँ पे मैं नौ इंच पे निशान लगाऊंगी क्योंकि इतना काफ़ी है। यहाँ पे हम निशान लगाएंगे, उसके बाद में हम इसकी कटिंग कर लेंगे और सामने से भी हमें बिल्कुल सीधा कट करना है। तो यहाँ पे हमारे Front Open Abaya की कटिंग हो चुकी है। अब हमें इसकी स्ट्रिप कट करना है। तो यहाँ पे मैंने चार इंच चौड़ी स्ट्रिप ली है और लंबाई हमें Abaya के हिसाब से ही लेनी होगी। तो ये हमने पट्टी कट करके रख ली है। जब हम इसे अटैच करेंगे तो हम इस पट्टी को इस तरह से फोल्ड करेंगे, यानी हाफ करने के बाद में हमें एक Silai पहले लगानी होगी। उसके बाद में हम सारे Abaya में इस तरह से घुमाते हुए इस पट्टी को अटैच कर देंगे। Abaya को सिलने के लिए सबसे पहले हम दोनों शोल्डर पे Silai लगाएंगे। शोल्डर ज्वाइन करने के बाद में हमें स्लीव्स को लगाना है, तो हम यहाँ पे स्लीव्स लगा देंगे। उसके बाद में हमें साइड की Silai लगानी है। जब हमारी साइड की Silai हो जाएगी उसके बाद हम ये पट्टी को इसमें अटैच करेंगे। तो हम सबसे पहले स्लीव्स को इस तरह से सही कर लेते हैं, यानी हमने जो एक्स्ट्रा कपड़ा निकाल के रखा था इसमें अटैच करने के लिए इसकी हम लेंथ ले लेते हैं। तो इस कपड़े को जॉइन करने के बाद में हमारी जो लेंथ है वो ट्वेंटी सेवन इंच आएगी। तो यहाँ पे हम मार्क कर देंगे। उसके बाद में हमें इस चौड़ाई का निशान लगाना है, यानी आर्म होल का हम निशान लगाएंगे। तो हम यहाँ पे तीन इंच पे पहले निशान लगाएंगे, यहाँ से हम राउंड शेप दे देंगे। अगर आपको इस तरह नहीं आता है तो आपने जो Abaya कट किया है उसको आप इस तरह से इसके ऊपर रखेंगे और थोड़ा सा हम नीचे की तरफ इसे सीधा खींच लेंगे। तो जितना इसमें निशान आएगा उतना हम यहाँ पे मार्क करके इसे कट कर लेंगे। हमें इसके अंदर बिल्कुल भी शेप नहीं देना है हमारी स्लीव्स में, बिल्कुल सीधी स्लीव्स हमारी रहेगी। और ये स्लीव्स जब ज़्यादा लंबी रहती है तो Abaya खूबसूरत दिखाई देता है। हमने देखिए इस तरह से इसकी कटिंग कर ली है। सबसे पहले हम शोल्डर जॉइंट करेंगे। डबल Silai देखिए मैंने इस पर लगाया है, शोल्डर हमारा जॉइंट हो चुका है। अब हमें हमारी स्लीव्स तैयार करनी है। ये जो हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया था प्लेन वाला, वो हम इसके अंदर अटैच करेंगे। तो इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पे डबल कपड़े को लिया है। डबल करने के बाद में इस हिस्से पे हमें जॉइंट करना है, यानी हम इस कपड़े को इस तरह रखेंगे और एक सीधी Silai लगा देंगे। आप चाहें तो इसकी जगह पतली स्ट्रिप भी लगा सकते हैं, लेकिन इस तरह से अगर हम चौड़ी स्ट्रिप लगाएंगे तो ये और ज़्यादा खूबसूरत लगता है। उसके बाद देखिए मैंने पलट लिया है और इसके ऊपर एक सीधी Silai लगा दी है। तो हमारी दोनों स्लीव्स रेडी है। अब हमें अटैच करना है हमारे Abaya में। तो स्लीव्स को हम सबसे पहले अटैच कर लेंगे।
स्लीव्स अटैच हो चुकी है। अब हमें साइड की Silai लगानी है। दोनों तरफ हम डबल Silai लगा के इस तरह से फाइनल Silai दे देंगे लास्ट में। बिल्कुल नीचे तक हमें Silai लगानी है। अगर आपको कोई चीज़ में समझ में नहीं आई है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। साइड की Silai देखिए हमारी लग चुकी है। अब जो स्ट्रिप हमने कट की थी पहले मैंने इसे जॉइंट कर लिया है। इसे हमने इस तरह हाफ फोल्ड किया है। इसके बाद में साइड में हम Silai लगाएंगे। इस तरह अगर हम Silai लगा के इस स्ट्रिप को Abaya में अटैच करेंगे तो बहुत ही जल्दी और आसानी से स्ट्रिप लग जाती है। Abaya को देखिए मैंने इस तरह यहाँ पे सीधा रखा है और स्ट्रिप को हम यहाँ रख के बिल्कुल साइड से हम इसके ऊपर Silai लगाएंगे। स्ट्रिप को हम ज़रा भी नहीं खींचेंगे और जहाँ पे नेक वाला हिस्सा रहेगा वहाँ पे हम हल्का सा घुमा देंगे इसे। ये स्ट्रिप लगाना बहुत ही आसान है, तो मैंने स्ट्रिप लगा दी है। अब हम इसे टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद में यहाँ पे हम एक पतली Silai लगा देंगे बिल्कुल किनारे पर से। जिस तरह से हम पाइपिंग वगैरह पे Silai लगाते हैं साइड में, बिल्कुल उसी तरह से हम यहाँ पे साइड में Silai लगाएंगे इसके। अब इसके बाद लास्ट में हम नीचे से दो बार इस तरह फोल्ड करके Silai लगाएंगे। अगर आपको इस तरह Silai नहीं लगानी है तो आप पीको भी करा सकते हैं। मैंने एक इंच एक्स्ट्रा लिया था लेंथ में, इसलिए मैंने यहाँ पे इसे फोल्ड किया है। और इसी के साथ में देखिए मैंने यहाँ पे बेल्ट भी तैयार किया है। दो इंच चौड़ा मैंने ये बेल्ट बनाया है। यहाँ से मैंने इसे पलटा था। अब हम इसे यहाँ से Silai लगा देंगे साइड में। बेल्ट आप अपने हिसाब से बनाइए जितनी लंबाई आपको रखनी है इसके साथ में, क्योंकि बेल्ट की वजह से इस Abaya का लुक बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। आप चाहें तो बगैर बेल्ट का भी इसे पहन सकते हैं। हमारा Abaya देखिए बिल्कुल रेडी है। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।